Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, bigg Boss के घर के अंदर एक हो चुके हैं करणवीर और चाहत। क्यों? क्योंकि दोनों को पता है कि उनका दुश्मन एक ही है और उनका दुश्मन है avinash। वो avinash जिसने करणवीर और chahat दोनों को परेशान कर रखा है और ऐसे में करणवीर और chahat ने कमाल कर दिया। दोनों ने ले लिया बदला। बदला avinash से। किया कुछ chahat ने ऐसा कि shilpa ने भी झुकाया chahat के आगे अपना सर, कहा sorry और thank you. कैसे बदले shilpa के सुर, कैसे करणवीर और chahat ने लिया बदला। चलिए पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, आप ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी आप ज़रूर दबा दें। दोस्तों, bigg Boss के घर के अंदर avinash ने बहुत बड़ी चालाकी की। shilpa करणवीर को बताती है कि करण, तुम्हें पता है कि ये जो avinash है इसने क्या करा? इसके पास एक पिलो रखा था और मैंने वो पिल्लो ऐसे ही हटा दिया, हिला दिया, क्योंकि वो जेल की सलाखों के पास था तो वो बहुत भारी था। तो मैंने उससे पूछा कि इसमें क्या है और उसके बाद मैं ईशा के रूम में भी गई। avinash ने मुझे कुछ नहीं बताया। फिर मैंने ईशा का पिल्लो उठाया तो ईशा के पिल्लो में भी बहुत ज़्यादा वज़न था। अब पिल्लो में वज़न कैसे हो सकता है? ये देखकर मैं हैरान हो गई। जिसके बाद मैंने उस पिल्लो को देखा और पूछा यहाँ पर मैंने avinash से कि आखिर इसमें है क्या? तो उसने कहा कि हमने इसमें राशन रखा हुआ है। कल को अगर bigg Boss राशन नहीं देंगे तो हमारे पास राशन तो होगा ना। इसका मतलब इन लोगों ने पिलो के अंदर छुपा छुपा के घर के कोने कोने में राशन रखे हुए हैं। अब ऐसे में chahat के कान खड़े हुए। chahat आई करणवीर के पास और उसने कहा, हाँ करण, इन्होंने ना बहुत जगह राशन को भरा हुआ है। मैं और आप मिलकर वो सारे पिलो निकाल सकते हैं, क्योंकि मुझे पता है वो कौन-कौन से पिलोज हैं। क्योंकि मुझे शक हो रहा था कल रात को ईशा और एलिस दोनों पिलोज में सामान भर रही थी, तो मुझे लगा ये कर क्या रही हैं आफ्टर ऑल। अब ऐसे में करण ने कहा, क्या तुम मेरे साथ उन पिलोज को ढूंढ लोगी? तो chahat बोली कि हाँ, मैं ढूंढ तो लूंगी, लेकिन हम लोगों को बहुत सावधानी से करना होगा जो भी करना है। क्यों? क्योंकि अगर avinash ने या एलिस ने, ईशा ने, किसी ने भी देख लिया, इनफैक्ट अगर विविन ने भी देख लिया, तो ये लोग हमारे पीछे पड़ जाएंगे। जिसके बाद पिलोज को ढूंढना शुरू हुआ और आपको बता दें कि जो पिलो सबसे पहले मिला वो सोफों के पीछे था। सोफों के पीछे से इन लोगों ने दो कुशन्स निकाले जिसके अंदर दाल और चावल भरे हुए थे। तो वहीं बेडरूम एरिया के अंदर आटे का पैकेट मिला।
जहाँ पर ईशा सोती है। वहाँ सिर्फ़ आटे का पैकेट ही नहीं था, बल्कि ईशा और एलिस जहाँ पर सोते हैं, वहाँ पर राशन की और भी कई सारी चीज़ें मिली हैं। पूरे का पूरा कॉफ़ी का भी एक पैकेट मिला है। ये देखकर होश उड़ गए चाहत के भी और करणवीर के भी। इन लोगों ने उस सारे राशन को छुपा दिया है। और ऐसे में जब चाहत ने इतनी बड़ी मदद की तो भाई shilpa आई चाहत के पास और कहती है, तुम मेरे लिए अपने दिल में कोई भी ग्रज मत रखना। तुम बहुत अच्छी हो चाहत और I am sorry जो कुछ भी मैंने तुम्हें पास्ट में बोला है। एंड thank you जिस तरीके से आज तुमने सपोर्ट करा और घर के बारे में सोचा और करणवीर के साथ मिलकर। इस तरीके से avinash के छुपाए हुए, ईशा के छुपाए हुए ठिकानों को निकाल डाला। वेल, दोस्तों, क्या कहेंगे आप इसके लिए? हमें कमेंट्स में आप ज़रूर लिखकर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।